लेकिन आप लोग ये बता दूं कि वो बुकिंग अमाउंट में नहीं रहेगा, एक्स्ट्रा में आप लोगों को करना है, लेकिन अच्छा डिस्काउंट गौरव भाई दे देंगे उस सारी चीजों में।
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
ओके ना। हेलो एवरीवन, मैं हूं Mahavir Jain and welcome back to our channel vlogs center. दोस्तों, काफी प्यार और सपोर्ट आप लोगों का हमारे चैनल को मिल रहा है, उसके लिए मैं आप लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं। और आज भी मैं आप लोगों के सामने एक नया वीडियो, एक नया व्लॉग आप लोगों के सामने लेकर के आ रहा हूं। जैसा कि दोस्तों आप लोग जानते हैं कि हमारा चैनल जो है वो फूडिंग के भी वीडियोस दिखाता है, प्लस मोटो व्लॉगिंग भी दिखाता है, व्लॉगिंग भी दिखाता है, और आप लोगों का उन वीडियोस में काफी प्यार और सपोर्ट मिलता है। लेकिन हमारे वीडियो में एक पार्ट और है वेडिंग ब्लॉगिंग का, जिसके मैंने कई वीडियोस आप लोगों के सामने, पहले मैंने कई वेडिंग वेन्यूज के और वेडिंग अरेंजमेंट से रिलेटेड वीडियोस आप लोगों के सामने हम लोग ने इसी चैनल में हम लोग आप लोगों के सामने लेकर के आ चुके हैं। आज भी दोस्तों मैं इसी श्रृंखला में, वेडिंग ब्लॉगिंग की श्रृंखला में आप लोगों के सामने में एक मांगलिक प्रांगण, एक WEDDING VENUE का आज वीडियो आप लोगों के सामने लेकर के आ रहा हूं, जो कि काफ़ी ज़बरदस्त है। दुर्ग में वो स्थित है और right now I am standing in, देखिए, मॉल रोड। अब मैं यहाँ से आगे बढ़ूंगा दुर्ग के लिए और दुर्ग जा कर के दिखाऊंगा कि उस WEDDING VENUE में किस किस प्रकार की मतलब अरेंजमेंट्स आप लोगों को मिलेंगी, वहाँ पे कितने नंबर ऑफ रूम्स हैं, क्या वहाँ पे बैंक्वेट का साइज एरिया है, एसी की क्या सुविधा है, प्लस वहाँ पर जो है लॉन स्पेस एरिया कितना बड़ा है, डेकोरेशन वो लोग देते, वो लोग प्रोवाइड करते हैं या नहीं करते हैं, सारी चीज़ें मैं आप लोगों को दिखाऊंगा इसी वीडियो, इसी व्लॉग में। और दोस्तों मैं आप लोगों को ये भी बताना चाहूँगा कि अभी जो है अपकमिंग अभी सितंबर में गणेश पूजा से जो है वेडिंग कार्ड्स जो है प्रिंट होना चालू हो जाएंगे। तो काफ़ी जो 2 साल का गैप हो गया था कोरोना काल में, तो जो ब्राइड एंड ग्रूम्स हैं जिनकी शादियां पोस्टपोन्ड और कैंसल्ड हो चुकी थी, वो लोग काफ़ी एक्साइटेड हैं कि अब जो अपकमिंग वेडिंग सीजन आ रहा है तो उसमें उन लोग किस प्रकार से अपनी वेडिंग को अरेंज करेंगे, कैसे वो लोग प्लान करेंगे। तो हमारे चैनल के माध्यम से हम लोग इसी प्रकार से आप लोगों की हेल्प करते रहेंगे, वेडिंग वेन्यूज की डिटेलिंग ब्रीफिंग करते रहेंगे, ताकि आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से घर बैठे बैठे ही आप लोग सारी चीज़ें जो भी वेडिंग वेन्यूज़ में क्या क्या अरेंजमेंट्स है वो सारी चीज़ें आप घर बैठे बैठे जान जाएं। और भी डेकोरेशन केटरिंग से जो भी रिलेटेड सारी चीज़ें रहेंगी मैं आप लोगों को इसी चैनल में दिखाऊंगा और आप लोगों की वेडिंग्स को बनाऊंगा ईजी। इसलिए दोस्तों वीडियो में आप लोग बने रहें अंत तक। तो देखिए दोस्तों, अब हम लोग बढ़ चुके हैं आगे और मैं अब जहां जा रहा हूं उसका नाम है उस WEDDING VENUE का, उस मांगलिक प्रांगण का जो कि काफ़ी वर्षों से अपनी सेवाएं दे रहा है, उसका नाम है जलाराम वाटिका। गंजपारा चौक से जैसे ही आप लोग लेफ्ट लेंगे 1 किलोमीटर की दूरी पर यहाँ पर है एक ब्रिज, जिसको क्रॉस करने के बाद जलाराम वाटिका WEDDING VENUE में आप लोग पहुँच जाएंगे। तो देखिए दोस्तों, अब मैं आ चुका हूँ जलाराम वाटिका में और आप लोगों को दिखाता हूँ यहाँ पर एक काफ़ी भव्य गेट यहाँ पर बना हुआ है। सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखाता हूँ यहाँ का एंट्रेंस और राइट हैंड साइड में यहाँ पर जलाराम वाटिका काफ़ी बड़े अक्षरों में लिखा हुआ है। प्लस यहाँ पे जलाराम मिष्ठान का भी यहाँ पर शुभारंभ हो चुका है, जहाँ पर आप लोगों को अलग अलग प्रकार की मिठाइयाँ मिल जाएंगी। अंदर देखिए एंट्रेंस से जैसे आप लोग आगे बढ़ेंगे यहाँ पर काफ़ी खूबसूरत यहाँ पर एक लॉन स्पेस एरिया है, काफ़ी नेचुरल ग्रासेस यहाँ पर लगी हुई हैं। देखिए ये लेफ्ट हैंड साइड में काफ़ी बड़े बड़े यहाँ पर पाम ट्रीज लगे हुए हैं जो इस WEDDING VENUE को और भी एलिगेंट बना देते हैं और भी खूबसूरत बना देते हैं। और जब देखिए ये जितने भी यहाँ पर ये छोटे छोटे जो प्लांट्स लगे हुए हैं इसमें लाइटिंग होने के बाद काफ़ी खूबसूरती रात में इनकी बढ़ जाती है। और राइट हैंड साइड में यहाँ पर है बैंक्वेट हॉल, जिसका इंटीरियर मैं आप लोगों को चल करके बाद में दिखाऊंगा। और जो रूम्स हैं यहाँ पे नंबर ऑफ रूम्स 30 रूम्स हैं, जिनका आप लोगों को पूरा इंटीरियर मैं आप लोगों को दिखाऊंगा अपने इस वीडियो में, अपने इस व्लॉग में। और स्टेज जो बनता है वो इस यहाँ पर बनता है सेंटर में। देखिए पहले मैं आप लोगों को पूरा लॉन स्पेस एरिया दिखा देता हूँ यहाँ पर, जहाँ पर एक ह्यूज गैदरिंग यहाँ पर पॉसिबल है इस वेडिंग लॉन स्पेस एरिया में। मैं अब आ चुका हूँ यहाँ के जो है बैंक्वेट हॉल की ओर। देखिए काफ़ी ज़बरदस्त यहाँ पर जो सेंटर में यहाँ पर जो झूमर लगे हुए हैं वो काफ़ी एलिगेंट, काफ़ी ग्लैमरस हैं। देखिए काफ़ी बड़े बड़े यहाँ पर झूमर लगे हुए हैं, 3 झूमर यहाँ पर लगे हुए हैं, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड।
और पूरी राउंड टेबल्स दी गई है यहाँ पर सिटिंग के लिए। वुडन टेक्सचर पूरा किया गया। देखिए चारों तरफ भवन में पूरे एसी के यहाँ पे वेंट्स लगे हुए हैं, तो कूलिंग भी की किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं आएगी। प्लस यहाँ पर काफ़ी ग्रैंड एक स्टेज बना हुआ है 30 फीट्स का, काफ़ी ग्रैंड यहाँ पर एक रेड कलर का काउच भी लगा हुआ है। पूरे आर्टिफिशियल फ्लावर से, फ्लावर कारपेट से यहाँ पर पूरा डेकोरेशन किया गया है। पूरा गार्डन यहाँ पर देखिए बना हुआ है और स्टेज के आजू बाजू भी यहाँ पर एसी के वेंट्स दिए गए हैं। वुडन टेक्सचर कहने का मतलब ये है कि वुडन जो वर्क यहाँ पर किया गया है वो काफ़ी एलिगेंट है। और पूरा जो है सोफे के कुशन की तरह यहाँ पर देखिए दीवारों पर भी कुशन का पूरा वर्क किया गया है। प्लस यहाँ पर लग्जरी सोफे, यहाँ जंबो कूलर भी यहाँ पर लगा हुआ है फॉर the extra cooling. और यहाँ पे 60 से 70 80 लोगों की व्यवस्था है। यहाँ पर सामने पूरे ट्रेडिशनल सोफे लगे हुए हैं गोल्डन कलर के, तो आराम से यहाँ पर 80 से 90 लोगों की सिटिंग स्टेज के सामने दी गई है। प्लस लेफ्ट हैंड साइड में यहाँ पर काफ़ी एक सुंदर यहाँ पर एक मंडप बना हुआ है जो कि स्टेनलेस स्टील का बना हुआ है, जहाँ पर आप लोग अपने फेरे का कार्यक्रम कर सकते हैं, हल्दी मेहंदी सारी चीज़ आप लोग ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। तो यहाँ पर भी आप लोग 8000 स्क्वायर फीट का ये जो बैंक्वेट हॉल है इसमें आप लोग अपने फूडिंग का अरेंजमेंट कर सकते हैं on your small functions like ladies sangeet, या फिर आप लोगों का अगर कोई मेहंदी का कार्यक्रम है तो आप लोग उसको इंडोर ही ऑर्गेनाइज कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप लोगों की ह्यूज गैदरिंग है रिसेप्शन, तो आप लोग लॉन स्पेस एरिया का यूज़ करें जो कि 25,000 स्क्वायर फीट का है, पाम ट्री से सराउंडेड है, काफ़ी ग्रीनरी है उस लॉन स्पेस एरिया में, तो आप लोगों को बाहर वहाँ पर काफ़ी ठंडक महसूस होगी। और शिवनाथ नदी से लगा हुआ ये जलाराम वाटिका। तो बैंक्वेट के बाद अब हम लोग यहाँ से देखिए अटैच्ड यहाँ पर जो है फूडिंग के लिए यहाँ पर काफ़ी अट्रैक्टिव यहाँ पर टेबल्स लगी हुई हैं, एलईडी टेबल्स लगी हुई हैं, जहाँ पर लाइट्स जब यहाँ पर ऑन होती हैं इन एलईडी टेबल्स में तो ये काफ़ी ग्रैंड दिखती हैं। और फूडिंग का जो यहाँ पर प्रेजेंटेशन है वो काफ़ी ज़बरदस्त हो जाता है यहाँ पर इन एलईडी टेबल्स के द्वारा, जो कि वाइट कलर की यहाँ पर लगी हुई है दोस्तों। और आप लोगों को ये भी दिखाना चाहूँगा कि ऊपर में भी यहाँ पर पूरा ट्रस का काम किया गया है और यहाँ पर पूरे जो हैं पिंक कलर के कारपेट से यहाँ पर देखिए ऊपर पर चुन्नट का पूरा काम किया गया है। प्लस यहाँ पर देखिए झूमर भी लगे हुए हैं जो, प्लस यहाँ पर बड़े बड़े आपको हेवेल्स के पंखे लगे हुए हैं, तो यहाँ पर भी आप लोगों को कूलिंग की किसी प्रकार की भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब लॉन स्पेस एरिया के बाद और बैंक्वेट हॉल के बाद अब मैं आ चुका हूँ देखिए जलाराम वाटिका के रूम्स की ओर, और दिखाता हूँ मैं सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पे फर्स्ट रूम का इंटीरियर। तो एक दो डबल बेड यहाँ पर लगे हुए हैं और एसी यहाँ पर लगा हुआ है, एक स्प्लिट एसी। प्लस यहाँ पर देखिए एक अलमीरा भी यहाँ पर दिया हुआ है। प्लस एक यहाँ पर एक फर्नीचर आप लोगों को और मिलेगा जिसमें आप लोग अपने जो है कीमती सामान वेडिंग्स के दौरान आप लोग रख सकते हैं। काफी बड़ा मिरर देखिए यहाँ पर लगा हुआ है जहाँ पर आप लोग अपनी ड्रेसिंग कर सकते हैं। लेफ्ट हैंड साइड में यहाँ पर है एक वॉशरूम जहाँ पर आपको गीजर और सारी चीज़ की सुविधाएं जो हैं, ठंडी के समय आप लोगों को गर्म पानी यहाँ पर आप लोगों को उपलब्ध रहेगा। ऊपर की फॉल सीलिंग भी काफ़ी डिसेंट यहाँ पर की गई है। डिलक्स रूम के बाद अब मैं आ चुका हूँ यहाँ पे जो ब्राइड एंड ग्रूम के लिए जो दो रूम यहाँ पर दिए गए हैं जलाराम वाटिका में। सबसे पहले मैं आप लोगों को उसका इंटीरियर आप लोगों को दिखाता हूँ। देखिए काफ़ी बड़ा और एक स्पेशियस यहाँ पर एक रूम यहाँ पर बना हुआ है। यहाँ पर आप लोगों को 3 डबल बेड मिल जाएंगे आप लोगों को स्टे करने के लिए, और यहाँ पर 2 एसी दिए गए हैं। और जो वॉशरूम है वो भी काफ़ी यहाँ पर स्पेशियस है। देखिए काफ़ी सुंदर यहाँ पर टाइल्स लगी हुई हैं, प्लस वॉल्स में भी यहाँ पर पेंटिंग की गई है। तो काफ़ी ग्रैंड और स्पेशियस है जो ब्राइड एंड ग्रूम के लिए यहाँ पर जलाराम वाटिका में जो दो रूम दिए गए हैं। यहाँ पर 26 रूम है टोटल यहाँ पर, और 13 रूम आप लोगों को ग्राउंड फ्लोर में मिल जाएंगे और 13 रूम जो हैं आप लोगों को फर्स्ट फ्लोर में मिलेंगे। तो काफ़ी ग्रैंड है यहाँ के रूम्स, यहाँ का जो बैंक्वेट है और लॉन स्पेस एरिया भी 25,000 स्क्वायर फीट का है। तो काफ़ी एक ह्यूज गैदरिंग आप लोगों की हो सकती है। और देखिए आप लोग चाहें तो यहाँ पर एक्स्ट्रा बेड भी आप लोग लगा करके स्टे कर सकते हैं। तो टोटल ये जो रूम है इसे रूम की कैटेगरी में नहीं लेंगे क्योंकि काफ़ी बड़ा एक हॉल जैसा ही है, मिनी हॉल जैसा ही है, जहाँ पर आराम से 10 से 15 लोग यहाँ पर आपकी शादी में अगर ज़्यादा गेस्ट हैं तो आप लोग यहाँ पर नीचे जो है मैट्रेसेस डाल करके स्टे कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर पूरी मैट्रेसेस लगी हुई हैं जो कि फोम की बनी हुई हैं। तो दोस्तों अब मैं आ चुका हूं जलाराम वाटिका के कार्यालय में और हमारे समक्ष उपस्थित हैं हमारे प्यारे भाई गौरव अड़तिया जी, जो कि जलाराम वाटिका के संचालक हैं। और मैं इनके मुख से दो शब्द हमारी जनता सुनना चाहेगी आपके मुख से कि आने वाले समय में और भी इस भवन से रिलेटेड, इस जलाराम वाटिका से रिलेटेड, क्योंकि काफ़ी विगत वर्षों से आप लोग यहाँ पर जो है भिलाई दुर्ग की जनता को और सारे जो है प्रदेश की जनता को आप लोग यहाँ पर वेडिंग से रिलेटेड सर्विसेज आप लोग देते हुए आए हुए हैं। तो और भी आगे क्या क्या प्लानिंग्स हैं और किस किस प्रकार की सर्विसेज जो आप जानकारी हमारी जनता को देना चाहते हैं, जनता जनार्दन को, तो आपके मुख से दो शब्द आपके भवन के लिए।
देखिए, सबसे पहले मेरा भवन है 2003 से।
जी।
2003 से हम जो भी आपको मांगलिक प्रांगण की सुविधा दे रहे हैं, ये अपन आज
हाँ, लगभग लगभग 20 वर्षों से तो दे ही रहे हैं आप लोग, है ना?
बिल्कुल लगभग 18 वर्ष पूरे हो चुके हैं इस प्रांगण को।
अभी 18 वर्ष हो चुके हैं, सॉरी।
बराबर बराबर। इसमें हम यही कोशिश कर रहे हैं कि किसी को भी जो भी आपको फंक्शन करना है, शादी का हो, एनिवर्सरी का हो, बर्थडे का हो, कोई भी कैसा भी आपको पार्टी अगर प्लान करना है तो वो आप अच्छे से कर सकें।
बिल्कुल। हाँ, जैसे इवेंट से रिलेटेड, डेकोरेशन से रिलेटेड आप क्या सुविधा देते हैं जो यहाँ पर बुकिंग कराते हैं, यहाँ पर जो भी हमारे कस्टमर्स क्लाइंट्स?
इसमें हमारे पास आपको डेकोरेशन के पैकेजेस मिलेंगे, मतलब हम डेकोरेशन बहुत अच्छा प्लान करते हैं, वो आप आके देख सकते हैं। इवेंट से रिलेटेड भी बहुत सारी चीज़ें हम करते हैं। एंट्री हो गया, लाइट हो गया, साउंड हो गया, स्टेज लाइट्स हो गया, स्टेज का जो इवेंट का जितना जो भी चीज़ें रहती हैं सब कुछ, कोरियोग्राफी, एंकर, बैक डांसर, सारी चीज़ें जो एक वेडिंग में आपको लगती हैं वो सारी चीज़ें इवेंट में हम खुद प्रोवाइड करते हैं।
कोरियोग्राफर्स, एंकर्स। तो दोस्तों ये थे गौरव भाई जिन्होंने काफ़ी जानकारी दी हमको भवन जलाराम वाटिका से रिलेटेड। 2003 मतलब 18 वर्षों से ये जो है यहाँ पर जलाराम वाटिका यहाँ पर दुर्ग में स्थित है। जैसे ही आप लोग यहाँ पर गंजपारा चौक आएंगे, गंजपारा चौक से मात्र 2 से 3 किलोमीटर की दूरी पर यहाँ पर जलाराम वाटिका स्थित है दुर्ग में ही, और नदी से भी लगा हुआ है ये WEDDING VENUE. काफ़ी सुंदर यहाँ पर आप लोगों की ग्रीनरी आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएगी। 25,000 स्क्वायर फीट का लॉन स्पेस एरिया जो कि काफ़ी ज़बरदस्त है, वहाँ की ग्रीनरी काफ़ी ज़बरदस्त है, एक ह्यूज गैदरिंग वहाँ पर पॉसिबल है। 8,000 स्क्वायर फीट का बैंक्वेट जो कि काफ़ी ग्रैंड है, ग्लैमरस है। 3 बड़े बड़े वहाँ पर झूमर लगे हुए हैं, स्टेज भी काफ़ी एलिगेंट बना हुआ है। यहाँ पर टोटल 26 रूम मिल जाएंगे। 24 रूम जो है डिलक्स कैटेगरी के हैं, out of which 2 rooms are for the bride and groom, जो कि काफ़ी स्पेशियस हैं, एक मिनी हॉल जैसे हैं जहाँ पर 15 से 20 लोग स्टे कर सकते हैं अगर वहाँ एक्स्ट्रा मैट्रेसेस लग जाएं, क्योंकि 3 डबल बेड ऑलरेडी वहाँ पर लगे हुए हैं। और आप लोगों को ये भी बताना चाहूँगा कि इनकी एक नई फर्म की शुरुआत जो अभी हुई है, मात्र अभी 4 साल हुए हैं इस फर्म को स्टार्ट हुए, और भिलाई और दुर्ग की जनता यहाँ के टेस्ट के लिए, यहाँ टेस्ट करने के लिए यहाँ के जो व्यंजन यहाँ पे जो ये बनाते हैं। गौरव भाई, तो मैं आप लोगों से ये जानना चाहूँगा कि क्या क्या व्यंजन आप लोग जो स्पेशल बनाते हैं जलाराम मिष्ठान भंडार, जो मात्र 4 सालों में काफ़ी फेमस हो गया है यहाँ पे।
यहाँ पे सबसे पहले तो आपको हमारी दही कचौड़ी जो है वो आपको यहाँ पे मिलेगी।
हाँ, टेस्ट करना चाहिए आप।
इसके अलावा बिल्कुल वो आप टेस्ट कर सकते हैं जब चाहें।
हाँ हाँ,
इसके अलावा आपको स्वीट्स में बहुत सारी कैटेगरी है, काजू की, खोवे की, छेने की।
अच्छा, हाँ हाँ,
इसके अलावा बेकरी में हमने बहुत अच्छा एक्सपेंशन किया है। बेकरी में आपको cakes, pastry, dry cake, slice cake, cup cake, toast, खारी, सब कुछ ही आपको यहाँ मिलेगा, काउंटर में देखने मिलेगा।
सब कुछ मिल जाएगा। ओके,
गिफ्ट आइटम्स बहुत सारे हैं। जो हमारा WEDDING VENUE लगा हुआ है तो यहाँ पे हमको गिफ्ट की बहुत रिक्वायरमेंट होती है कि लोग आते हैं कि गिफ्ट देना है हमको वेडिंग में, तो उसके हमने बहुत अच्छी एक्सक्लूसिव रेंज रखी है, तो वो आप देख सकते हैं।
हाँ, ठीक है,
और भी यहाँ पे आपको नमकीन की वैरायटी बहुत शानदार मिल सकती है, नमकीन आप ट्राई कर सकते हैं।
ठीक है। तो दोस्तों देखिए, गौरव भाई ने बताया कि यहाँ पर यहाँ की दही कचौड़ी जो है वो काफ़ी ज़बरदस्त है, तो आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करें। समोसे और आप लोगों को काफ़ी यहाँ पर वैरायटी ऑफ नमकीन्स आप लोगों को मिल जाएंगे, जैसे सेव की वैरायटियाँ हैं, सारी चीज़ें मिल जाएगी। और दोस्तों सबसे बड़ी बात वेडिंग से रिलेटेड, मैं अभी इस WEDDING VENUE का जो वीडियो बना रहा हूँ, वेडिंग्स में जो लेन देन के जो भी आप लोगों को गिफ्ट्स लगते हैं, जैसे ड्राई फ्रूट्स हो गए और अलग अलग जो एक्सक्लूसिव जो बॉक्सेस के यहाँ पर मैंने देखे, जो वेडिंग के जो ड्राई फ्रूट्स के जो बॉक्सेस हैं और चॉकलेट्स हैं, जो भी आप लोगों को लेन देन के लिए लगेंगे फ्रॉम the bridal side और फ्रॉम the groom side, तो ये सारी चीज़ें जो हैं इस भवन में अगर आप बुकिंग कराते हैं तो यहीं अवेलेबल हो जाएंगी, तो आप लोगों को एक्स्ट्रा उसकी शॉपिंग करने की जरूरत नहीं है। लेकिन आप लोग ये बता दूं कि वो बुकिंग अमाउंट में नहीं रहेगा, एक्स्ट्रा में आप लोगों को करना है, लेकिन अच्छा डिस्काउंट गौरव भाई दे देंगे उस सारी चीज़ों में, ओके ना।
बिल्कुल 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 आप आएँ।
तो जनता को ये जो गिफ्ट्स जो मिलेंगे, जो गौरव भाई का होम प्रोडक्शन है, उसमें वो डिस्काउंट कर देंगे। और भवन में भी अभी तो जो है काफ़ी अच्छे जो भी रेट्स जो यहाँ पर हैं, इकोनॉमिकल रेट्स हैं, आप लोग आएँ ट्राई करें। जो बुकिंग डेट्स हैं उनके अकॉर्डिंगली आप लोग यहाँ पर पता कर सकते हैं कि कौन कौन सी डेट यहाँ पर खाली है। और यहाँ पर जो है, यहाँ पर मैनेजर्स की सुविधा यहाँ पर गौरव भाई ने दी हुई है, तो आप लोगों को पूरा भवन विजिट करा दिया जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं गौरव भाई का नंबर डाल दूंगा, अगर आप लोगों को बुकिंग से संबंधित और भवन से रिलेटेड आप लोगों को छत्तीसगढ़ में या छत्तीसगढ़ के बाहर से भी किसी भी प्रकार की जानकारी या डिटेल्स चाहिए तो आप लोग गौरव भाई से ले सकते हैं।
इसी प्रकार के वीडियोस मैं आप लोगों के सामने वेडिंग से रिलेटेड लेकर के आते रहूंगा, वेडिंग अरेंजमेंट से रिलेटेड लेकर के आते रहूंगा, ताकि आप लोगों को अपनी वेडिंग को प्लान करने के लिए काफ़ी इजी गोइंग में मतलब आप लोगों की जो है वेडिंग्स ऑर्गेनाइज हो जाएं। मैं हूं आपका दोस्त महावीर जैन और हमारे चैनल का नाम है vlog centre. Please like करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें दोस्तों। जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।